जया गुरुजी शुक्राना गुरुजी जया गुरुजी संगर जी मेरा नाम रजनी है मैं चंडिगर्ट से हूँ यह मेरा शुक्राना सरसंग है और हम सरसंग करते हैं कि मैं सरसंग करने से सरसंग करने वाले का भला होता है और सरसंग सुनने वाले का पर भला होता है इसमें गुरु जी का आशिरवाद होता है इसमें हम वो बताते हैं जो गुरु जी ने हमारे उपर मेहर की होती है तो इस सरसंग में मैं पहले बताऊंगी कि गुरु जी ने मेरे उपर क्या-क्या मेहर की क्या-क्या blessing मुझे दी तो सबसे पहले घुरी जीने मुझे में सपने में Grais किया सपने में मैंने देखा कि जैसे प Darr adult पढ़ा दार ऊड़कर ढरा आपका बहुत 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 शुप्राला अन्यम्तिम शुप्राल और दूसरा कि मुझे ऐसा लगा जैसे मैं खेंटों में चल रही हूं और जिस रास्ते चल रही हूं वहाँ आगे तीटलिया उरती जा रहेया जहां-जहां कदम रख रहे की ओ państi z pais हॉरृफ उरती जारीया कि दूसरे कलर की भी मगर सपने में भी गुरुपीता जी ब्लैस करते हैं तो गुरुपीता जी ब्लैसिंग के लिए बहुत-बहुत शुक्राणा हनानल्तम शुक्राणा और ने साथ कैस्ट मैं आज कि पिंडी के आगे बैठी थी वहां एक लेड़ी बैठी हुई थी बहुती शरद्धा के साथ और मैंने उसके गले में देखा तो उसके गले में रुद्राक्ष इसने lasion किया था और मैंने उस पूचा कि आपने रुदराक्ष कैसे धारण किया तो उसने बताया कि एक सरदार जी थे उन्होंने वह बैठी अध्य पिंडी के आगे उन्हें इने कहा कि बाबा तुझे संदेश फिर मैंने उसे पूछा कि पंज seriously wrote a fashion करना कैसे करने तो सींपल तरीक söyleyeं कोई ज्यादा निएम निहें मैंने ऐसे धारण कर लिए और ऐसलों से बात हो रही थी और मैंने एक तो अपने ही कि इसमें रहती हूं रंग में ज्यादा वैसा क्या वेलीज्य की बड़ी क्या आज परकरग्ती है वैसा कुछ ही नहीं मैं अपने मस रहती हूं थो अथ में भी बसेत पैनना हुआ था मैंने देखा निना बाद मिन दक बदा है Lady मेरे गुरु जीह और जैसे देखा तो महरान रहे crown और फिर मैंने उसे अपने गले में जो लोगेट्स तुरूफ गुरु जी और मुझे यहां संगत है पर वो इतने ज़्यादा नहीं रखते हमसे और वो उसने बताया कि मेरे बेटे को कैसे गुरु जी ने ठीक किया और मैं गुरु जी को बहुत मानती हूं और मुझे बहुत रोनाता है और फिर मैंने उनसे कॉंटेक्ट नमबर लिया और अपनी हज़ जल्ली है गुरु बितर जू को पता है कि पूरी की पूरी जल्ली ऐसे कुछ पता ने लगता तब उनने खुद ही उस दूसरी लेडी से बुलवाया कि ये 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 मेरे गुरु जी है वरना मैं तो पूछने वाली थी नहीं मैं बैठी हुए थी अपनी ही धुन में और पाप बहुत ख्याल रखते हैं ऐसे उनको पापा नहीं बोलते और मेरे तो वह माता पिता सब कुछ है गुरु जी और गुरु जी गुरु पिता है गुरु पिता उन्होंने ही बोलना सीखाया है तो गुरु भी वहीं है पिता भी वहीं है और भाई भी वहीं है और शादी के बाद तो ऐसे भी लड़कियां पराई हो जाती है मुलते हैं हाथ सीता का राम को दिया जन कराजा देंगे और क्या तो लड़कियां शादे के बाद पराई हो जाती है और जिसके हाथ में दी हाथ देते हैं फिर माँ बाप भी अपना पला जाड लेते हैं अब तुम्हारा कन्यादान कर दिया आप जहां दिया है वहीं रहों तो हमारे गुरू पिता जी ऐसे हैं जो माय का हो चाहिए ससुराल हो पहले तो गुरू पिता की यही शिक्षा है कि अपने ससुराल में रहो और बाकी कुछ अच्छा नहीं भी चल रहा है तो गुरु पीता जी सब खीक कर देते हैं धीरे धीरे तो और हमारे ऐसे पापा हैं हमारे ऐसे पिता हैं जहां हम जाएंगे वहां हमारे साथ रहते हैं और ये हमारी बहुत ही बड़ी blessing है बहुत ही अधुत blessing की हमें सुएई अपने भोले नात महादेव पिता के रूप में मिल रहे हैं जो हमें हर पल हमारी संभाल कर रहे हैं हर पल हमें देख रहे हैं हर पल हमारे उपर उनकी निगाह है और हमें बिल्कुल बच्चों की तरह प्यार करते हैं आजकल उन्होंने सपने में मुझे दर्शन देना बंद कर दिये, ब्लैसी कर रहे हैं, दर्शन देना बंद कर दिये और बड़ी प्याले मैसेज करते हैं कि मेरी मर्जी के वगएर मेरे दर्शन कोई नहीं कर सकता, तो पिता जी आपके मर्जी के वगएर आपके दर्शन कोई कर सकता मगर दिल में तो आप ही बैठे हो फुद्धी बोलते हैं कि तुम जगा जगा ढूंडती है पर मैं तो तेरे दिल में हूँ गुरुपीता जी एक रिष्टा आप से बन गया है एक रिष्टा आप से बन गया है जग ना उसे समझा ना कभी समझेगा क्योंकि जो समझा वही इस चग से तर गया है लब यू गुरुपीता जी लब यू सो मच मेरे इतने स्वीट से पापा बनने के लिए और उन सब बच्चियों के स्वीट से पापा बनने के लिए जो प्यार के लिए तड़फती है यह जिनके माबाफ शादी के बाद सोचते हैं कि हमने बोज अपने सर से उतार दिया है आप उन सब बच्चियों के बहुत बहुत प्यारे पापा हो सब से बहुत जादा प्यार करो सब के कस्टों को दूर करो पापा मेरे डैडी सब के कस्टों को दूर करो सब की जिंदगी को खुशियों से भर दो मेरे पिता जी सब के घरों को रस दो बसा दो जिनके हस्वेंट उन्हें प्यार नहीं दिकरते उनके मन में प्यार भर दो और रिष्टों को मधूर बना दो क्योंकि पति-पत्नी का संबंध ही एक ऐसा संबंध है जो इश्वर के आगे जूड़ता है और वो सबसे पवितर संबंध है और उस संबंध को आपके अल लोग बहुत कोशिश करते हैं हमें एक दूसरे से दूर करने की मगर गुरु पीता जी फिर हमें करीब ले आते हैं तो गुरु पीता जी आपका इसका बहुत बहुत शुक्राना अनंतम शुक्राना हरपल शुक्राना कोट कोट शुक्राना और जैसे मैंने बोला था कि गु बहुत हद तक उन्होंने स्रेंडर करवा दिया है तो इसके लिए गुरु पिताजी आपका बहुत बहुत शुक्राना अनंतम शुक्राना और कल मेरी तबीया ठीक नहीं थी कुछ ऐसा हुआ था कि दो तीन दिन से मैंने जोत नहीं जलाई और नापूजा की मैं बहुत हाईली डिप्रेशन में थी तो मेरी हजबन मुझे दबाई लेने के और फिर पतने उनका क्या विचारवना चंडिगर में मांसरोबर का मंदिर है वहां वो मुझे लेके चले गए और गुरु जी की आगया कि वगयार मंदिर में उनकी मंदिर में नहीं जाया सकता तो उन्होंने ही मुझे बुलाया कि मेरा बच्चा कस्ट में है तो आ जाया और फिर मैं वहां उनके आगे मंदिर में बैठी और फिर वहां पर मुझे पता नहीं था कि वहां पर ब्लैसिंग मिलती है तो वहां पर जो आफिस है वहां पर मैं गई अंदिर अपने आपी और वहां पे मैंने एक उनकी ब्लैसिंग एक बड़ा सुरूप लिया और दूसरा एक छोटा सुरूप लिया जो जिसमें एकरवे का सिक्का लगा होता है और उन्हें लेके घर में आगे और इस तरह मुझे इतने टाइम के बाद ब्लैसिंग मिली इससे पहले भी मैं तीन वर जा चुकी हों और मैं सोच थी कि कहा ब्लैसिंग मिलेगी मगर जब तक गुरू पिता कि आग्या ना हो तब तक उनकी ब्लैसिंग कोई नहीं ले सकता और मैंने खुद दियूने सुरूप निकाले हुए थे मगर बोलते हैं कि जो बिना पैसों के मिले उसमें वह गुरू गुरुपीता जी ने एक बात और और धशास को रवा दिए शारा पीज्ट है नहीं already यe शरुपीते जिते इनकी भुएने, वुक्ते हैं अंड़ों जिते मर जी तो मैनों न चाहिआ जाऊ तो हम सब उनके हाथों के खिलोने हैं वो किसी के भी माइंड को कैसे भी डाइवर्ट कर सकते हैं और ये सब चीजें मैंने अपने आंखों से देखी अब मुझे रिलाइस हो रहा है कि सब से उपर सिर्फ गुरु जी है गुरु पिता जी है अगर वो राजी है तो सब राजी है अगर वो राजी नहीं तो कोई भी राजी नहीं और हम सब उनके हाथों के खिलोने हैं और उनसे प्रेम करेंगे निस्वार्थ प्रेम करेंगे तो वो भी हमसे निस्वार्थ प्रेम ही ढूंगते हैं और अगर उनका कोई भगत अपनी इच्छाएं ले ले के उनके पीछे जाएगा कि मेरी इच्छा पूरी कर दो मेरी वो कर दो तो जिसे वो चाहेंगे ना कि ये मेरे से मेरे को ही मांगे तो उसे तो वो बहुत मतलब उसका ऐसा हाल कर देते हैं जो आप सोच नहीं सकते एंड में उसे हार मानने पड़ते हैं कि बाबा हमें कुछ नहीं चाहिए हमें आप ही चाहिए और बोलते हैं रब से रब को मांगो तो रब से रब को तब ही मांग सकते हैं जब रब की इच्छा हो और रब की इच्छा के बगएर रब को नहीं मांगा जा सकता और जो मैंने भक्ति की थी तो मुझे रब तक किये तो पहुंचना था तो गुरु विताच ने खुद ही सिखाया था कि रब से रब को मांगो और बीच में मैं फिर भटक जाती हूँ तो फिर से वो जटका दे के सिखाते हैं कि रब से रब को मांगो मुझे से मुझे को मांगो बनियादी चीजे मत मांगो गुरु भी वही है ना और रब भी वही है गुरु बन के रब तक भी वही पहुंचा रहे हैं और सिखा भी वही रहे हैं भठक जाते हूं, तो रास्ता भी वही लेक्या आते हैं. तो इतने प्यारों गुरु और इतना प्यारा रभ रिलने के लिए बहुत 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 शूकराना, अनन्थम शुकराना, कोट कोट शुकराना, गुरु पिता जी, अपना हाथ हमेशा मेरे सर के उपर रखे रखिएगा मेरे परिवार के उपर मेरा परिवार जो आपका ही परिवार है उसके उपर भी अपना हाथ रखे रखिएगा और सारे संसार के दुखों को दूर करिएगा हर घर में खुशी हो सब घर में फुशी के दीपक जलें कोई दुखी ना हो सब के सर पे हाथ रखेगा और सबस्टन करते हो कोई गलती हो तो मुझे माफ करिएगा गुरु पीता जी माफ करिएगा सन्वगर जी चया गुरु जी शुक्राना गुरु जी